interior को हाईलाइट करना है, लेकिन मार्केट में है interior को हाईलाइट करने के लिए फॉल्स सीलिंग की बहुत सारी लाइटें। एंड अब आप कंफ्यूज हो कि किस लाइट का क्या यूसेज है, वो हम क्यों यूज करते हैं, उससे क्या इफेक्ट आने वाला है। पूरा गूगल सर्च कर लिया, यूट्यूब सर्च कर लिया, बट कहीं पे भी नहीं मिल पा रहा कि टाइप ऑफ लाइट्स क्या होती हैं एंड उसका यूसेज क्या है, उसको लगाने का पर्पस क्या है। तो काम डाउन गाइस, स्पेशली लेके आई हूँ आपके लिए ये वीडियो। हम बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं कि किस लाइट का क्या यूसेज है, हम कौन सी लाइट किस इफेक्ट के लिए लगाते हैं एंड कहाँ पे लगानी चाहिए। तो वीडियो होने वाली है बहुत ही इंफॉर्मेटिव, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि कुछ भी मिस आउट ना हो। एंड अगर अपना घर प्लान कर रहे हैं एंड फॉल सीलिंग करा लिया है, लाइट टाइम से खरीदने से पहले ये वीडियो जरूर देखना ताकि आपके घर में जो चीजें आपने कराई हैं वो वसूल हो, जैसा इफेक्ट आप सोच रहे हो वैसा इफेक्ट आपको मिल जाए। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। I am architect Bhavi, you are watching Architect World. तो कैसे हैं आप सब? सो गाइस, फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए हैं, मुझसे फर्स्ट टाइम मिल रही हैं, कंटेंट अच्छा लगता है तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बहुत हार्डवर्क के साथ हम यहाँ तक पहुंचे हैं, आई होप इससे ज्यादा आगे हम जाएं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं panel light के साथ। अब जो panel light है वो आपने बहुत जगह सुना होगा, अक्सर लोग यूज भी बहुत ज्यादा कर रहे हैं, यूट्यूब पे, गूगल पे बहुत सारे रिव्यूज आपने देखे होंगे। बट मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि panel light होती कहाँ क्या है, कि panel light होती क्या है और हम इसे कहाँ पर यूज करते हैं। तो panel light एक ऐसी लाइट है, सबसे पहले आप इमेज देखिए, this is called panel light. अब ये होती क्या है एंड ये एक ऐसी लाइट है जिसमें से आप शेडो क्रिएट नहीं होती, ये कोई शेडो क्रिएट नहीं करती, ये पूरे रूम को एक साथ लाइट अप करती है। अगर आप ध्यान से ये पिक्चर को देखेंगे तो जो इसका फिनिश सरफेस है वहां पे एक वाइट कलर की शीट आपको नजर आएगी। तो जो ये शीट होती है ये एक्रेलिक शीट है एंड इस शीट की वजह से पूरा जो लाइट है वो स्प्रेड आउट होती है, एक जगह पे नहीं पड़ती, पूरे रूम को साथ में लाइट अप करती है। तो अक्सर हम लोग ये घरों में यूज करते हैं इस लाइट को। इसका मेन पर्पस क्या है कि जो हमारी डे टू डे एक्टिविटीज है वो ईजिली परफॉर्म हो पाए, बिकॉज हमें interior जो हाईलाइट करना होता है वो बहुत कम बार, लाइक कोई गेस्ट आया तो हम हाईलाइट करेंगे, या फिर नया घर बना है, कोई फैमिली फंक्शन है तो हम उसको interior को हाईलाइट करने वाले हैं। लेकिन जो वहाँ रहने वाला है उसको अपनी डे टू डे एक्टिविटीज़ हैं, लाइक पढ़ाई करनी है, टीवी देखना है, या फिर जो भी एक्टिविटीज़ है उस एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करने के लिए जो अमाउंट ऑफ लाइट चाहिए वो लाइट हमको मिलती है panel light से। ये बहुत सारे ब्रांड्स में अवेलेबल है, लोकल भी, ब्रांडेड भी। एंड जो इसका प्राइस है ये स्टार्टिंग करती है थ्री फिफ्टी रुपीज़ से।
एंड आप आप इसको उन सारी जगहों पे यूज़ कर सकते हैं जहाँ पे आपकी एक्टिविटीज़ होने वाली है। लाइक like आपका किचन हो गया, आपका लिविंग एरिया हो गया, डाइनिंग एरिया हो गया, बेडरूम्स हो गए, वहाँ सब जगह आपने हमेशा देखा होगा कि जितने भी न्यू इंटीरियर्स हो रहे हैं वहाँ सीलिंग के अंदर focus light के साथ साथ panel light को मिक्स किया जा रहा है। उसका मिक्स करने का रीज़न ही यही है, जो panel light है उसका काम है हमारी एक्टिविटीज़ ईजिली हो जाए, एंड जो focus lights है उनका काम है कि जो हमारा interior है उस पर focus हो पाए। एंड इसको लगाना कहाँ पर है, तो जो भी आपका रूम है, चाहे लिविंग है चाहे बेडरूम है, हमेशा इसको कॉर्नर्स पे देना है, कभी भी सेंटर में नहीं देना, because आपको कॉर्नर से जब same light amount of light आएगी तो आपका रूम ज़्यादा अच्छे से लाइट अप होगा। एंड सेंटर में भी ऑलवेज प्रेफर कि हम focus लाइट्स दें, because आपको बेड के ऊपर, सर के ऊपर एक अमाउंट ऑफ लाइट नहीं चाहिए। आपका वो सारे जब कॉर्नर से सेम अमाउंट ऑफ लाइट आएगी तो वो बहुत ज़्यादा ईजी होगा एंड आपका पूरा रूम एक साथ लाइट अप होगा। एंड ये तीनों ही कलर्स में अवेलेबल है, warm white, cool white and natural white. तो अगर आपका कोई focus light warm white colour का भी है तो आपका जो ये लाइट है ये थ्री इन वन भी आता है, तो आप स्विच से वो लाइट चेंज कर सकते हैं, तो ताकि जो आपका interior है वो मैच भी हो जाए। जब कोई घर में नहीं है तो आपने नॉर्मल नेचुरल लाइट यूज़ कर ली, एंड जब कोई घर में है एंड आपको सारी लाइट सेम कलर की चाहिए तो आप इसको चेंज कर सकते हो वार्म वाइट में। तो ये होती है panel light. अब नेक्स्ट आती है COB light. COB light क्या होती है, पहले इमेज देखिए। आप इस इमेज को ध्यान से देखो, जो इसके अंदर का पार्ट है ना, आपको बल्ब दिखाई दे रहा है, यानी कि होलो है। panel light में एक शीट लगी हुई थी, वो बिल्कुल कवर था, तो उसकी वजह से पूरे घर में लाइट स्प्रेड आउट हो रही थी। अब इस केस में क्या है, ये होलो है, आपको बल्ब नजर आ रहा है, एंड जो बल्ब के आसपास सर्कमफ्रेंसेस है वहां पे हमने लगाया हुआ है रिफ्लेक्टेड ग्लास, तो it mean वहां पे ग्लास लगा हुआ है, तो लाइट ग्लास से रिफ्लेक्ट होके नीचे जाके कुछ ऐसा वी बनाती है। तो जो भी चीज आपको focus करनी हो, कोई पेंटिंग हो गई, आपका फर्नीचर हो गया, आपका फ्लोर हो गया, टीवी कैबिनेट्स हो गई, आपकी वार्डरोब्स हो गई, तो जहाँ पे आपको चीज़ें हाईलाइट करनी है, उन पे उनका focus दिखाना है, तो वहाँ पे हम ये लाइट यूज़ करते हैं। आपका बेडरूम हो गया, पैसेज, जैसे सपोज आपका लॉबी एरिया है, वहाँ पे सिर्फ नॉर्मल पैसेज है बेडरूम के आगे, तो वहाँ पे आपको जो लाइट चाहिए वो सिर्फ focus light चाहिए ताकि आपका पैसेज हाईलाइट हो, वहाँ पे कोई टास्क आप परफॉर्म नहीं करने वाले, तो वहाँ पे panel light की कोई ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे सिर्फ COB light आप यूज़ कर सकते हैं। एंड बाकी जहाँ पे भी आपको अपना interior हाईलाइट करना है वहाँ पे आप अपनी COB light use कर सकते हैं। ये भी बहुत सारे वॉट में अवेलेबल हैं बाजार में एंड तीनों ही कलर्स में आती हैं। एंड interior हाईलाइट करने के लिए I always prefer कि आप COB light को वार्म वाइट कलर का लो, interior काफ़ी अच्छे से हाईलाइट हो जाता है। Spot light, yes guys, spot light और COB light दो अलग अलग लाइट होती हैं। बहुत से लोग इसको सेम समझते हैं पर ये सेम नहीं होती। तो मैं बता दूं डिफरेंस क्या है।
जो cob light होती है, सपोज ये आपकी लाइट है, तो जहां आपने लाइट लगाई है वो वी ना वहीं पे बनाएगी। तो कई बार क्या होता है ना, सपोज मेरे वॉल पे कोई पेंटिंग आई हुई है, मुझे मैं चाहती हूँ कि जो वी बने ना वो सिर्फ उस पेंटिंग के ऊपर जाके बने, तो उस केस में हम क्या यूज करते हैं, हम spot light use करते हैं। Because अगर आप इमेज देखोगे तो जो spot light है, जो लाइट का रिम है, रिम हमेशा फिक्स रहता है आपका सीलिंग पे, लेकिन जो लाइट का अंदर वाला पार्ट है वो टिल्टेबल है। आप इसको अपने अकॉर्डिंग टिल्ट कर सकते हो, जैसा आप चाहते हो वैसा, जैसे भी चीज़ आपको हाईलाइट करनी है। Because कई बार क्या होता है ना, हमें सिंपल एक एंगल नहीं चाहिए, हमें बहुत सारे एंगल चाहिए। लाइक मुझे कई focus यहाँ कराना है, कहीं भी focus यहाँ करवाना है, तो जो ये वाली लाइट है ये कोई भी एंगल पे आप इसको अपने अकॉर्डिंग फिक्स कर सकते हो, जैसे भी आपकी नीड है, आपको जो भी हाईलाइट करना है उस अकॉर्डिंग इसकी एंगल आप सेट कर सकते हो। एंड ये भी interior में focus के लिए ही यूज होती है, बट जहाँ बट इसका जो एंगल है वो हमारे हाथ में है, हम इसका एंगल अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, इसलिए ये डिफरेंट है cob से। बाकी सारे फंक्शन सेम है, बट जो इसका एंगल है वो हम अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, इसलिए ये लाइट्स cob से अलग है। तो इनको हम बोलते हैं spot light. ये भी आप अपने अकॉर्डिंग कहीं पे भी यूज कर सकते हो, बेडरूम्स में, लिविंग एरियाज में, जो भी चीज़ आपको हाईलाइट करनी हो और आप चाहते हो कि अगर ये पेंटिंग है तो सीधा लाइट इस पेंटिंग पे पड़े, वो इसके ऊपर भी ना बनाए, यहाँ पे लाइट लगे और सीधा इस पे पड़े, तो इस केस में हम अक्सर spot light या focus light ही यूज करते हैं। तो ये ब्रांडेड, नॉन ब्रांडेड सब जगह में अवेलेबल है। एंड मैं प्राइस की बात करूँ तो स्टार्टिंग होती है फाइव हंड्रेड, फाइव फिफ्टी रुपीज़ से, एंड आप जितना हायर जाओ उतने हायर आप जा सकते हो। एंड बहुत सारे कलर्स में भी आती है, जो उसकी बॉडी है वो भी बहुत सारे कलर्स में आती है, वाइट में आती है, गोल्डन में आती है, ब्लैक में आती है। तो आप अपने interior के अकॉर्डिंग इन लाइट्स की बॉडी भी चूज कर सकते हो, जैसा आप चाहोगे वैसा हो सकता है। एंड अंदर एंड जो बल्ब है उसमें तीनों कलर्स अवेलेबल है, warm white, cool white and natural white. अब हम बात करते हैं track light की। तो track light बहुत ही कॉमन लाइट है, आप सबने सुना होगा, आपको समझ में भी आएगा track light होती क्या है। And guys trust me, track light के ना एंडलेस यूजेस हैं, बहुत सारे यूज आप कर सकते हो। एंड track light भी यूज होती है किसी चीज पे focus डालने के लिए। अब आप कहोगे कि मैम track light और फिर spot light में डिफरेंस क्या हुआ? तो जो spot light होती है ना वो कंसील्ड है आपकी सीलिंग के अंदर, लेकिन जो track light है वो बाहर आके focus बनाती है, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे हो। एंड track light बहुत सारे अवेलेबल हैं, लाइक फिक्स्ड भी आती हैं, आप अपने अकॉर्डिंग इनको चेंज भी कर सकते हो, बहुत सारे तरीके की आती हैं। सपोज आपको वॉल पे लगानी है, लिविंग एरिया के वॉल पे, एंड छोटा सा पार्ट हाईलाइट करना है, तो आपने एक मीटर की track light लगा दी, उस पर तीन लाइट लगी हुई है, जो लाइट है वो फिक्स्ड है एंड उसका focus आपने सेट कर दिया, दो कर कर दिया अपना पेंटिंग पे, एक कर दिया नीचे, तो that is called track light. And आप track light पूरे रूम में एक साथ भी यूज कर सकते हो, जैसा कि हमने यहाँ पे किया है।
पूरे रूम के अंदर हमने सेंटर में स्क्वायर बना दिया। अब track light से ना आपके पास पूरी फ्रीडम है, आप इसमें मल्टीपल लाइट्स लगती हैं, आपके अकॉर्डिंग लगेगी कौन सी लाइट कहाँ पे लगानी है एंड कौन सी लाइट को कहाँ पे मोड़ना है। तो अगर आपको focus कराना है अपना वॉल पे तो आपने उसका एंगल बनाया वॉल की साइड पे। अगर आपको focus कराना है अपना फर्नीचर तो आपने उसका एंगल बनाया फर्नीचर की साइड पे। तो यहाँ पे आपके पास बहुत सारी लाइबिलिटीज हैं, आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी चीज़ को हाईलाइट कर सकते हो। And it is like that कि ना ज़रूरी नहीं है कि आप track light को मिक्स करो किसी और के साथ, मिक्स कर भी सकते हो, लेकिन इसको इंडिविजुअल भी यूज़ कर सकते हो। जैसा कि आपको इस इमेज में दिख रहा है कि पूरे रूम में सेंटर में स्क्वायर में track light लगी हुई है एंड देखने में काफ़ी अच्छी लगती है एंड आजकल हम घरों में बहुत ज़्यादा यूज़ कर भी रहे हैं and trust me look and finish काफ़ी अच्छी आती है। एंड अगर आप नहीं चाहते कि पूरे रूम में यूज़ करनी है तो आप सिंपल एक वॉल को भी हाईलाइट कर सकते हो। एंड कई बार हम पैसेज में भी यूज़ कर रहे होते हैं, उसका रीज़न क्या है, सपोज पैसेज है और मेरी दोनों वॉल पे कुछ ना कुछ है तो कितना गंदा लगेगा कि मेरी आ, मेरी spot light आधी इधर है और आधी इधर है, तो वो काफ़ी गंदा लगने वाला है। इसलिए हम सेंटर में track light दे देते हैं एंड जो नीचे वाली लाइट्स हैं उनकी एंगल सेट कर देते हैं अलग अलग, ताकि दोनों वॉल भी हाईलाइट हो जाए एंड जो मेरा सीलिंग है वो भी काफ़ी अच्छे से लगे। तो ये होता है यूजेस track light का। सारी लाइटें ऐसी भी होती हैं जो आप बिना फॉल सीलिंग के अपने घर में लगा सकते हो। अगर आप जानना चाहते हो उनके बारे में तो कमेंट बिलो, ताकि जो मेरी नेक्स्ट वीडियो आए वो इसी टॉपिक पे आए। हम बात करते हैं profile light की, यानी कि प्रोफाइल हो गया, लीनियर हो गया, इसके बहुत सारे नाम हैं बट ये लाइट सेम ही है एंड आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रही है, देखने में बहुत सुंदर भी लगती है। एंड इसका बस मेन चीज़ क्या है, आपको इसका जो डिज़ाइन है वो बहुत स्मार्टली चूज करना पड़ता है। तो profile light होती क्या है, it is like a aluminium frame. एक एल्यूमिनियम का फ्रेम होता है जो हम सीलिंग में फिक्स कर देते हैं, उसके बाद इस पे स्ट्रिप लाइट लगाते हैं, देन इसको कवर करते हैं एक्रेलिक शीट के साथ। तो it is called profile light. जो इसमें एक डिसएडवांटेजेस है कि जो इसकी हाईएस्ट लेंथ आती है वो 10 फीट की आती है। आप छोटी बड़ी कर सकते हो काट के, लेकिन आप बड़ी नहीं कर सकते, लेकिन 10 फीट इज द लास्ट. उसके बाद अगर आपकी जो लेंथ है वो 11 या 12 फीट है तो बीच में जॉइंट आएगा, तो जॉइंट थोड़ा सा गंदा लगता है, तो वो आपको नहीं करना। ट्राई करो कि हमेशा 10 फीट की लेंथ में ही profile light यूज करो। And in any some cases की अगर आपने profile light से स्क्वायर बनाया है तो आपको जो हमेशा जो आपके कॉर्नर्स होंगे ना उनको एंगल पे कट करना है ताकि वो देखने में अच्छा लगे, वो इतना खराब ना लगे, बिकॉज बिल्कुल स्ट्रेट कट बहुत गंदा लगता है, एंगल में कट फिर भी थोड़ा बेटर लगता है।
एंड जो इसकी अंदर स्ट्रिप लाइट है वो आप अपने अकॉर्डिंग कंट्रोल कर सकते हो। बहुत सारे वॉट में आती है। अगर लाइक अगर आपने जो ये लाइट लगाई है profile light की सिर्फ नॉर्मल लगाई है दिखाने के लिए तो आप कम वॉट की लगा सकते हो और अगर आप लगानी पड़ेगी। एंड इसको आप वॉल पे भी उतार सकते हो, लाइक प्रॉपर ऐसे एल बना सकते हो। आजकल बहुत सारे डिजाइन चल रहे हैं profile light में, देखने में काफ़ी अच्छी लगती है एंड काफ़ी स्टडी है। बट एक ध्यान रखना, जो आपका एल्यूमिनियम फ्रेम होगा ना, आप उसको हमेशा हैवी ड्यूटी का चूज़ करना। जो उसका लाइट ड्यूटी होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स रहती हैं, तो हमेशा हैवी ड्यूटी का ही अपना profile light चूज़ करना। profile lights आती हैं बहुत सारे एम mm में और बहुत सारे डेप्थ में आती है। तो हमेशा हम क्या करते हैं, हमने अपने वेंडर को बताया कि चलो डेढ़ इंची का ग्रूव काट दे, बट आपको ऐसा नहीं करना, आपको हमेशा ना उसको सैंपल ला के देना है। Because ना profile light में point one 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 M M का जो डिस्टेंस रहता था वो भी बहुत गंदा लगता है देखने में। तो बिल्कुल एग्जैक्ट कटिंग होनी चाहिए, तो हमेशा उसको सैंपल ला के देना है ताकि आप सैंपल लाओ उसके बाद वो उसको कट करे, तो वो काफ़ी अच्छा लगता है। एंड profile light के लिए ना आपको काफ़ी अच्छा वेंडर चाहिए जो बहुत स्किल्ड हो, because ना इसका जो कटिंग है ना वो बहुत ही छोटी और बहुत ही पतली होती है, लेकिन बहुत फाइन होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं magnet light. तो magnet light में क्या होता है, एक मैग्नेटिक track आता है। आपने जो उसके track है ना वो बहुत सारे साइजेस में आते हैं, तो जो भी आपको साइज लेना है वो पहले डिसाइड करना है, फिर उसके अकॉर्डिंग अपनी सीलिंग में कटिंग करानी है। आपने अपना track कट करा के सीलिंग में लगवा दिया है एंड इसके बाद अब आप बिल्कुल फ्री हो, इसके अंदर आप कोई भी लाइट डाल सकते हो। बहुत इजी है डालना और निकालना, लाइक बहुत ही सेल्फ, आप सेल्फ कर सकते हो, बहुत ही इजी है। एंड इसमें आप track डाल सकते हो, लीनियर डाल सकते हो, बहुत सारी लाइट्स डाल सकते हो, रेस्ट लाइट्स डाल सकते हो, बहुत सारी लाइट्स आप अपने अकॉर्डिंग इंस्टॉल कर सकते हो। एंड ये interior के लिए बहुत ही अच्छी है। आपने बेडरूम में या लिविंग एरिया में सेंटर में सिर्फ track light डाल दिया, magnetic track light, and अपने अकॉर्डिंग कहीं पे भी कुछ भी डाल दिया, लाइक कहीं पे focus light डाल दी, कहीं पे लीनियर लाइट डाल दी, तो अपने अकॉर्डिंग इसको इसके साथ प्ले कर सकते हो। काफ़ी अच्छा लुक देती है, बहुत ही लग्जरी लुक देती है। ब्लैक कलर में आती है तो ऑटोमेटिकली लुक को काफ़ी अच्छा इन्हांस कर देती है आपके interior को। एंड आपके हाथ में है, आप अपने अकॉर्डिंग कहीं पे भी लाइट्स दे सकते हो, अपने अकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हो। तो I think मैंने आज आपको बहुत कुछ क्लियर कर दिया कि कौन सी लाइट मार्केट में अवेलेबल है इस टाइम पे और किसका क्या यूसेज है, कौन सी लाइट आप किस पर्पस के लिए यूज कर सकते हो। तो जो ऑलमोस्ट लाइट्स आती हैं ना वो ऑलमोस्ट आती है focus के लिए, बट उनका focus अलग अलग डायरेक्शन में रहता है। एंड जो panel light आती है वो एक ऐसी लाइट है जो आपके पूरे घर को एक साथ लिटअप करती है। तो आपके घर में panel light का होना बहुत ज़रूरी है अगर आपको डे टू डे जो आपकी एक्टिविटीज़ है वो बहुत ईजिली परफॉर्म करनी है तो। Uh, so guys, that's all for the video. I hope you like it. If you do so, तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना। That means a lot to me. Thank you guys for watching.